Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सब बहुत ही टेस्टी वाली purukiya ki recipe बनाएंगे। हमारे यहाँ तो इसे पुरुकिया बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोला जाता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। कितने लोग इसे gujiya के नाम से भी जानते हैं। bina mawa ke यह gujiya मावे के टेस्ट से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट देता है। मैं जिस तरीके से इसकी स्टफिंग बनाऊंगी एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा था। इसमें मैंने दो चम्मच के बराबर घी डाला है, देसी घी यूज करनी है। दस से पंद्रह काजू डालेंगे, दस से बारह आलमंड्स डालेंगे। हमें ना ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करनी है। तो ड्राई फ्रूट्स को मैंने मीडियम फ्लेम पे रोस्ट कर लिया है। लाइटली कलर चेंज करनी है। इसे हम छान कर निकाल लेते हैं। तो यहाँ हम और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। यहाँ मैंने काजू और आलमंड्स को पहले फ्राई कर लिया है क्योंकि इसे फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है। फिर हम डालेंगे किशमिश। यहाँ मैंने बीस से पच्चीस किशमिश लिए हैं। इसे फ्राई करने में बहुत ही कम समय लगता है, तो इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो जब किशमिश ऐसे फ्राई हो जाए और सारे किशमिश फूल जाए तब इसे हम निकाल लेंगे। ज़्यादा देर इसे नहीं फ्राई करनी है। अब हम एकदम लो फ्लेम पे कद्दूकस किया हुआ नारियल रोस्ट करेंगे। तो यहाँ मैंने थोड़े से नारियल लिए हैं। आप रेडीमेड नारियल जो बुरादा होता है उसे भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ कद्दूकस किया हुआ है। इसे भी हम तुरंत थोड़ी देर के लिए बस रोस्ट कर लेंगे, उसे निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। तो नारियल भी रोस्ट करके इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अगर आपके पास पिस्ता हो तो आप उसे भी ज़रूर यूज़ कर लेना, अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ मैंने आधा केजी के बराबर सूजी लिया है। इसमें हमें परफेक्ट मेज़रमेंट ध्यान रखना है। यहाँ मैंने आधा केजी के बराबर सूजी लिया है, तो हम आधा केजी के बराबर ही मैदा लेंगे और चीनी और सब जो भी इंग्रेडिएंट्स हो मैं बाद में बताते जाऊंगी, प्लीज़ पूरा वीडियो देखें। इतने में हम आधा केजी सूजी में पचास gujiya बनाकर रेडी कर लेंगे।
वो
भी बड़े साइज वाली gujiya बनाएंगे। हमें सूजी को मीडियम टू लो फ्लेम पे भूननी है और इसका कलर सुनहरा कर लेना है। जैसे हम हलवा बनाते हैं ना, उसे भूनते हैं, उसी स्टेज तक इसे हमें भूनना है। देखिए इसका कलर लाइटली चेंज हो रहा है, सूजी का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप के बराबर घी।
तो
अगर आप mawa का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो अच्छी मात्रा में घी यूज कर सकते हो, वो भी देसी घी यूज करनी है। तो आधा केजी सूजी को भूनने में हमें दस से पंद्रह मिनट आराम से लग जाते हैं। यही है कि सूजी को हमें लगातार चलाना पड़ता है या थोड़ी देर आप छोड़ सकते हो, ज़्यादा देर नहीं, क्योंकि वो पेंदी में जलने लगेंगे। तो देखिए भूनते हुए हमें दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये सूजी का कलर भी अच्छा आ गया है। हमें डार्क ब्राउन कर लेना। मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। गैस बंद करने के बाद भी इसे हमें लगातार चलाना है, नहीं तो इसे हमें प्लेट में निकाल के रख लेनी है। तो सूजी भूनने के बाद यहाँ हम चीनी को इस तरीके से डालेंगे ना, तो mawa के बिना भी लगेगा कि हम उसमें mawa डाले हुए हैं।
तो यहाँ मैंने सूजी जितना लिया था उसका आधा और थोड़ा सा बस ज़्यादा चीनी लिया है। चीनी से बस थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करेंगे। एक तिहाई चम्मच इलायची पाउडर या कूटी हुई इलायची, आठ से दस केसर के धागे ऐड करेंगे। अब इसे हमें खौलाना नहीं है, इसे इतने स्टेज तक ही गर्म करना है जिससे इसकी चाशनी ना बन पाए। बस चीनी को हमें पिघला लेनी है, उससे ज़्यादा हमें इसे चाशनी नहीं बनाना नहीं नहीं तो जो सूजी हम लोग बनाएंगे उसकी स्टफिंग के लिए वो हार्ड हो जाएगी और बढ़िया gujiya नहीं बनेगी। तो इसी स्टेज में मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब भुनी हुई सूजी को हम इस कटरे में डाल देंगे। इस काम के लिए हमें बड़ा बर्तन लेना है। सूजी को हम गर्म ही इसमें डालेंगे। अब सूजी को हम बीच से फैला लेंगे। उसके बाद जो हमने चीनी को पिघलाया था उसमें ऐड कर देंगे। इस स्टेज के बाद आपको गड़बड़ नहीं करनी है, नहीं तो ये सारी स्टफिंग ख़राब हो जाएगी। इसमें हमें डालकर इसे अच्छे से मिक्स करनी है। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें हम फिर से घी ऐड करेंगे। यह ऑप्शनल है, अगर आप ना चाहो तो ना भी ऐड कर सकते हो, पर दो चम्मच घी ज़रूर ऐड कर देना और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना। क्या है ना, इसे हमें बार बार मिक्स करनी है। इसे ढक देते हैं, फिर से हम पाँच से सात मिनट बाद इसे हम फिर से मिक्स करेंगे। तब तक हम ये काम कर लेते हैं। जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट किए थे वो ठंडे हो गए हैं, इसका हम दरदरा पाउडर बना लेते हैं। तो देख सकते हो आप सब, इसका मैंने दरदरा पाउडर बना लिया है। अब चाहो तो इसे छोटे छोटे पीस भी कट कर सकते हो। ड्राई फ्रूट्स का दरदरा पाउडर बनाने के बाद इसे हम फिर से चला लेंगे। इसे आप जितना चलाओगे उतना ही यह सूखते जाता है। यह काम हमें तब तक करनी है जब तक कि सूजी अलग-अलग ना हो जाए। अगर हम सूजी को बार-बार नहीं चलाएंगे तो सूजी जम जाएंगे। काजू बादाम को मैंने दरदरा पीस लिया है और यहाँ किशमिश को हम महीन कट कर लेंगे। एक किशमिश को हम दो भाग में कट कर सकते हैं या आप चाहो तो इसे खड़े भी डाल सकते हो। सूजी में हम ड्राई फ्रूट्स डाल लेते हैं। रोस्ट किए हुए नारियल और किशमिश भी डाल लेते हैं। अब इस सबको हम हाथों से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये अभी भी थोड़े जम रहे हैं, इसे हम लास्ट बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो मैंने स्टफिंग तैयार की है, जिससे इसका टेस्ट बिल्कुल ही मावा जैसे लगता है, लगेगा कि आप इसमें ढेर सारा खोआ डाले हुए हैं। ये जो स्टफिंग मैंने बनाया है इसे आप एक दिन पहले भी बना सकते हो। सूजी की स्टफिंग बनाने के बाद हम गूँथेंगे आटा। तो मैंने यहाँ आधा केजी के बराबर मैदा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे मोयन, जिससे gujiya का जो ऊपर वाला भाग होता है वह खस्ता बनता है। तो मोयन डालने के लिए यहाँ मैंने एक चौथाई कप के बराबर घी लिया है। अब घी डालना, घी से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो सबसे पहले इसे हम हाथों से इस तरीके से मैश करेंगे।
आधा केजी मैदा में मैंने एक चौथाई कप के बराबर घी ऐड किया है, तो इतना तो मोयन जाएगा ही। तो इसे मैं दिखाती हूँ, देखिए इसके लड्डू बंध जा रहे हैं। तो इतना मोयन हमें ज़रूर डालना है, जिससे क्या है ना, जो पुरुकिया है या gujiya ज़्यादा दिनों तक टिकते हैं। अब क्या करेंगे, इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाएंगे। आटे जैसा गूँथना है, जैसे हम पूरी का आटा जो गूँथते हैं सख्त, वैसे ही गूँथना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं गूँथना। तो यहाँ मैंने आटा लगा लिया है। आटा लगाने के बाद इसे हमें ऐसे नहीं छोड़ना है, इसे ढक लेना है। तो आप चाहो तो पहले आटा लगा लो, उसके बाद ये स्टफिंग तैयार कर लो, या पहले स्टफिंग तैयार करके आटा लगा सकते हो। तो लास्ट में जो हम स्टफिंग तैयार किए थे इसे हम फिर से हाथों से मैश करेंगे, उसके बाद हम इसे पुरुकिया में भरेंगे। तो देख रहे हो आप सब, सूजी बिल्कुल अलग-अलग है, तो बिना मावा के बहुत ही अच्छी से स्टफिंग बनी है। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी लोइया बनाएंगे। लोइया बनाने से पहले इसे हम फिर से अच्छे से मसल लेंगे। उसके बाद इसे हम इस तरीके से लंबे आकार करके इसे चाकू की सहायता से जितने बड़े बनाने छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। तो चाकू से लोइया को कट करने के बाद एक-एक पीस लेकर इसे हम रोटी जैसे पूरी जैसे बेल लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि इसके हम परफेक्ट गोले बनाएं, बस इसे हमें बेल लेनी है।
अब क्या करेंगे ना, हम सांचा लेंगे। तो मैंने यहाँ ये वाले सांचा लिए हैं, इसमें मैंने ऑलरेडी तेल लगा रखा है, तो आप सांचे के ऊपर ज़रूर तेल लगा देना, नहीं तो क्या ना वो उसमें चिपक जाएंगे। तेल लगाने के बाद इसके ऊपर हम एक चम्मच या दो चम्मच स्टफिंग जितना जाए उतना हम डाल लेंगे और इस तरीके से उंगलियों की सहायता से दबा देंगे। अब नेक्स्ट क्या करनी है, इस तरीके से हमें पानी लगा देनी है ये जो कोनी है उसके ऊपर, और इसे हम हाथों में लेकर इस तरीके से दबा देंगे, जिससे क्या है ना ये अच्छे से चिपक जाएंगे।
इसे हमें अच्छे से दबा देनी है। फिर क्या करना है कि ये जो ऊपर वाला जो भाग है एक्स्ट्रा, उसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे। अब देखिए इसे मैं खोलूँगी, यह बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे, नहीं तो क्या होता है ना, तेल में जाकर ये पुरुकिया ये gujiya फट जाते हैं। तो देख सकते हो कितना अच्छा सा शेप आया है, दोनों तरफ से ये परफेक्ट बने हुए हैं। तो सांचा से आप ढेर सारे purukiya बना सकते हो। देख सकते हो आप सब बहुत ही अच्छे से शेप बने हुए हैं। इसी तरीके से हम एक बार में तलने के लिए जितना पुरुकिया हो उतना तैयार कर लेंगे स्टफिंग डालकर। एक बार और मैं इसकी स्टफिंग दिखाती हूँ। यहाँ मैंने पूरी की तरह बेल लिया है, मैंने ऑलरेडी सांचे में तेल लगा रखा है। अब इस पूरी को हम सांचे के ऊपर डाल लेंगे, फिर स्टफिंग को हम इसके ऊपर डाल लेंगे और इसे इकट्ठा कर लेंगे।
फिर
इसके मुंह को बंद करने के लिए इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा पानी लगा देंगे और इसके मुंह को हम बंद कर लेंगे। बंद करके इसे हम अच्छे से दबा देंगे और जो एक्स्ट्रा है उसे हम निकाल कर हटा लेंगे।
तो देख सकते हो आप सब कितने अच्छे से ये निकल जा रहे हैं। तो इस मोल्ड में आप ज़रूर तेल लगा देना और इसे फोल्ड करने से पहले इसके मुंह पे पानी भी ज़रूर लगा देना, तभी ये परफेक्ट बनेंगे, नहीं तो ये फट जाएंगे और तेल में सारे स्टफिंग बाहर आ जाएंगे। तो एक बार तलने के लिए मैंने gujiya की स्टफिंग भर ली है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हो तो ज़्यादा स्टफिंग करके रेडी कर लो। तो अभी मैंने पाँच ही स्टफिंग की है। चलिए इसे मैं तल के दिखाती हूँ। इसे तलने के लिए मैंने गहरी कढ़ाई ली है। इसमें हम डालेंगे तेल। इसमें हमें रिफाइंड ऑयल का यूज़ करना है या आप घी का भी यूज़ कर सकते हो। इसे तलने के लिए तेल मीडियम गर्म होना चाहिए, ना ज़्यादा गर्म ना ही ठंडा। तो इसे मैंने चेक किया है, तेल अच्छा गर्म हो गया है। देखिए ये जो मैंने डाला है वो ऊपर आ गया है। ऐसे भी हम लोग चेक करने के लिए इसमें दो लोइयाँ डालते हैं। तो तेल गर्म हो गया है, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। उसके बाद हम एक एक करके gujiya डाल देंगे। तो पहली बार में मैंने पाँच ही gujiya डाला है। एक तरफ से यह हो जाए तो हम पलट लेंगे, पर आप देख सकते हो यह बहुत ही अच्छे से फूल रहे हैं। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। इसे पता लगता है ना कि यह बहुत ही अच्छा बना है, इसमें सभी चीज़ परफेक्ट गए हैं। gujiya तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। हमारे यहाँ हर पर्व त्यौहार में बनते हैं, पर इसे बनाना बहुत ही हार्ड लगता है। पर अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो bina mawa ke परफेक्ट gujiya बनाओगे और बहुत ही कम समय में ढेर सारा gujiya बना लोगे। इसे हम अलट पलट करके इसका कलर सुनहरा कर लेंगे, यानी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। क्या है ना, अगर आप इसका कलर थोड़ा ज़्यादा सुनहरा करोगे तो ये ज़्यादा दिन तक टिकेगी, ख़राब नहीं होगी। इसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। जिस तरीके से मैंने बनाया है बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो देख सकते हो आप सब, इसका बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। परफेक्ट gujiya का कलर ऐसे ही होता है। तो इसका हम इस तरीके से छनौटे में निकाल कर इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे और इसे हम टिश्यू पेपर पे रखेंगे या कॉटन कपड़े पे भी रख सकते हो, पर मैंने अभी इसे ऐसे ही रखा है, मैं बाद में इसे पेपर में रख के रख लूँगी। तो देख सकते हो ना कितना अच्छा gujiya बना। इसी तरीके से हम झटपट एक बार और तल के दिखाती हूँ। अब मैंने gujiya को तलने के लिए डाला था, तभी मैंने इसकी स्टफिंग कर ली थी। तो इसे मैंने डाल लिया है। देखिए ये भी बहुत ही अच्छे से फूल गया है। अब इसे हम अलट पलट करके इसका भी कलर गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। एक बात ध्यान रखें, आप जब पहली बार gujiya डालें तो थोड़ी देर बाद ही उसे पलटें, नहीं तो वो टूट भी सकते हैं। जब वो थोड़े हार्ड हो जाए तभी उसे हमें पलटना है। तो देखिए इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है।
परफेक्ट कलर आ गया है। अगर ऐसे बनाओगे gujiya तो महीनों भर टिकेंगे, ख़राब नहीं होंगे। इसी तरीके से हम सारे gujiya को तल लेंगे। तो आधा केजी मैदा में मैंने पचास gujiya बनाए। तो अगर आप परफेक्ट मेजरमेंट रखोगे तो बहुत ही अच्छी टेस्टी वाली पचास gujiya बन जाएगी।
और
स्वाद इतना अच्छा कि आप खाकर बता ही नहीं सकते कि इसमें mawa नहीं है।
तो
देखिए कितने अच्छे से इसके अंदर स्टफिंग गई है, पूरे भरे हुए हैं, बिल्कुल ही खाली नहीं है और gujiya अच्छे से फूले हुए भी हैं। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड्स। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अगर।
आप सबको यह रेसिपी पसंद आई हो तो एक अच्छा सा कमेंट कर देना, अगर ना भी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।